हेलो दोस्तों, I welcome you all on AEC plus, a digital platform of advance engineering classes. तो दोस्तों, जो हमारी शंखनाद सीरीज चल रही है SSC JE 2023 के लिए, तो आज का जो सेशन है इसमें हम देखेंगे theory of machine और आरएसी के मिक्स क्वेश्चन। कुछ अच्छे क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ इस सेशन में। डेफिनेटली आगे आने वाली जो आपकी एग्जाम है SSC JE, उसके लिए काफी मददगार सेशन रहेगा ये। ओके, तो I hope इससे पहले वाला सेशन आपने देखा होगा, उसमें भी हमने टॉम और आरएसी के ही क्वेश्चन देखे थे। सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि ये जो सीरीज चल रही है इसका टाइमिंग आप लोग ध्यान रखें। Mechanical Engineering के स्टूडेंट ध्यान रखें कि ट्यूसडे एंड सैटरडे को ठीक साढ़े बारह बजे आपको ये क्लास देखने को मिलती है। सिविल ब्रांच के स्टूडेंट के लिए भी यहाँ पर रेगुलर बेसिस पे क्लासेस चल रही है। इसके अलावा नॉन टेक्निकल की भी आपको रेगुलर बेसिस पे यहाँ पर हमारे इस यूट्यूब चैनल पर क्लासेस देखने को मिलती है। चलिए सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज के सेशन का पहला क्वेश्चन। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है आरएसी से रिलेटेड है, ये क्वेश्चन काफी बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन जो है, if a mass of a moist air in a air tight vessel. देखिए हमारे पास मॉइस्ट एयर, मॉइस्ट एयर का मतलब आपको पता होगा कि एयर प्लस मॉइस्ट एयर का मतलब हो गया कि water vapour plus dry air. Okay, in air tight vessel is heated to a higher temperature than. देखिए हम एक सिस्टम ले लेते हैं यहाँ पर, सपोज ये हमारे पास एक सिस्टम है, इसके अंदर मॉइस्ट एयर है। मॉइस्ट एयर का मतलब हुआ कि यहां पर इसके अंदर वाटर वेपर भी है और ड्राई एयर। ओके, ये ड्राई एयर अगर मैं इसको बोल रहा हूं, ये सपोज वाटर वेपर है। तो अब हमने क्या किया, इसको हीट किया। हीट किया तो यहां पर हमसे पूछा गया है कि बताइए इसकी specific humidity, yes specific humidity के बारे में ही पूछा गया कि इसकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी में क्या चेंज आएगा। तो देखिए स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या होती है ये अगर आपको पता है तो आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर ऑप्शन अगर आप देखेंगे तो एक स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और एक रिलेटिव ह्यूमिडिटी। तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। देखिए अगर मैं बात करूं स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, ये होता है कि mass of water vapour, mass of water vapour to the mass of dry air. Okay, इन दोनों का रेशियो जो होता है इसे हम बोलते हैं स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। और रिलेटिव ह्यूमिडिटी की अगर मैं बात करूं तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी को हम फाई से डिनोट करते हैं और ये क्या बताता है, mass of water vapour to the mass of water vapour at saturation condition, कि मैक्सिमम कितना वाटर वेपर हो सकता है और एक्चुअल में भी कितना है, इन दोनों का रेशियो। और यहाँ पर एक हमारे पास सैंपल है, इसमें वाटर वेपर कितना है और ड्राई एयर कितना है, इन दोनों का रेशियो क्या कहलाता है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, और ये क्या कहलाता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी। ओके, तो अल्टीमेटली अगर हम बात करें यहाँ पर तो हम हीटिंग कर रहे हैं, हीटिंग से क्या होगा, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा। मुझे ये बताइए कि यहाँ पर इस सैंपल के अंदर जो वाटर वेपर है उसके कंटेंट में कोई चेंज आएगा क्या? वो तो उतना ही रहेगा क्योंकि ऑलरेडी ड्राई वो वेपर स्टेट में है, तो हीट करेंगे तो भी वो रहेगा तो वेपर स्टेट में ही और रहेगा वहीं पर, क्योंकि मास को हमने क्या कर दिया यहाँ पर फिक्स कर दिया। तो अगर आप साइकोमेट्री चार्ट पर इसको प्लॉट करते हो तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं सीधा सीधा कि हीट करने पर टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो यहाँ पर रिलेटिव ह्यूमिडिटी और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी में क्या चेंजेस आएगा ये आपको बताना। तो देखिए यहाँ पर ये वाली जो एक्सिस है ये ड्राई बल्ब टेम्परेचर होती है और ये वाली एक्सिस जो होती है होती है स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। और अगर हम बात करें यहाँ पर इस प्रोसेस को हम प्लॉट करते हैं, हीटिंग कर रहे हैं मतलब ड्राई बल्ब टेम्परेचर जब प्लस एक्स एक्सिस की तरफ मूव करते हैं तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ेगा। तो ये जो प्रोसेस है बेसिकली ये है हीटिंग प्रोसेस हम इसको बोलेंगे। ये इनिशियल कंडीशन ये है, फाइनल कंडीशन हम इसको ये बोल देते हैं। ओके, तो यहाँ पर इस प्रोसेस में क्या हो रहा है, सबसे पहले हम बात करते हैं अकॉर्डिंग टू ऑप्शन चलते हैं हम यहाँ पर। सबसे पहला जो ऑप्शन है specific humidity of air is increases. देखिए स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ये है तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी तो कांस्टेंट रहेगी, तो गलत है ये। Specific humidity of air is decreases, तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है, मास ऑफ वाटर वेपर। तो मास ऑफ वाटर वेपर जो है वो तो उतना ही है ना यहाँ पर, तो मास ऑफ वाटर वेपर अगर चेंज नहीं हो रहा है तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी में कोई चेंज नहीं आएगा, ये बात आप ध्यान रखें। तो ऑप्शन ए और बी दो है, दोनों क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। इसके अलावा सी जो है क्या, रिलेटिव ह्यूमिडिटी। अब रिलेटिव ह्यूमिडिटी की अगर मैं बात करूं तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी कर्व आपको पता होना चाहिए किस तरह से हम प्लॉट करते हैं। ये जो कर्व होता है इस पर हंड्रेड परसेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है, इस तरह से हम कर्व प्लॉट करते हैं। तो जैसे जैसे हम सेचुरेशन कर्व से दूर जाते हैं यहाँ पर रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट है तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं एट्टी होगी, सेवेंटी होगी, फिफ्टी होगी। तो इस वन पॉइंट के करस्पॉन्डिंग और टू पॉइंट के करस्पॉन्डिंग अगर आप रिलेटिव ह्यूमिडिटी देखेंगे तो क्या होगा, अंतर आपको देखने को मिलेगा और टू पर कम होगी relative humidity compare to one. तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी मतलब मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी इसकी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अब ये बात आप ध्यान रखें, मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी मतलब इनडायरेक्टली यहाँ पर स्टूडेंट अगर क्वेश्चन को और भी थोड़ा सा घुमा दिया जाए तो स्टूडेंट यहाँ पर गलती कर सकता है। देखिए फाई की वैल्यू, देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, फाई की वैल्यू क्या हो रही है, कम हो रही है। फाई की वैल्यू कम हो रही है, इसका मतलब क्या हो रहा है कि मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी इसकी और बढ़ जा रही है, अगर और ज्यादा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर सकता है ये सैंपल। तो करेक्ट आंसर जो होगा क्या होगा, definitely option C will be the correct answer. Okay, तो इस तरह से ऐसे क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है, ध्यान रखें। चलिए तो करेक्ट आंसर देख लेते हैं। यस, अच्छा डिक्रीजेस मैंने वहां पर गलती से लगा दिया, आंसर तो जो है वही मैंने आपको बताया है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होगी इंक्रीज नहीं होगी, क्या होगी, डिक्रीज होगी, और मैंने भी डिक्रीज ही बताया है आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं हम।
Next question, the bypass factor of a single cooling coil in air conditioner, air conditioner is X. Bypass factor को हम डिनोट करते हैं किससे, पॉइंट एक्स से डिनोट करते हैं, तो ये पॉइंट एट हमें दिया गया है। What will be the bypass factor if three such cooling coils with the same apparent dew point are kept one behind the other? अगर तीन कूलिंग कॉइल अगर हमने लगा दी तो वहां पर बाईपास फैक्टर क्या होगा? तो इसके लिए बिल्कुल सिंपल सा रिलेशन है। इसके लिए हमें आपको क्या करना होगा, x की पावर n आपको करना होता है। x की पावर n बेसिकली ये क्या होता है, बाईपास फैक्टर होता है। ये क्या होता है, बाईपास फैक्टर होगा। और n की वैल्यू क्या होगी, n की वैल्यू डिपेंड करेगी कितनी कूलिंग कॉइल है। तो यहाँ पर हमारे पास सीधा सीधा रिलेशन आ जाएगा पॉइंट एट की पावर थ्री। तो यहाँ से जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो I think it will be point five one two. Yes, option A will be the correct answer. तो ये सिंपल सा रिलेशन आप लोगों को ध्यान रखना था इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। Next, on a psychrometric chart wet bulb temperature line. देखिए wet bulb temperature, dry bulb temperature, ये सारी लाइन के बारे में आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर साइकोमेट्री चार्ट की, तो साइकोमेट्री चार्ट किस तरह से हम प्लॉट करते हैं, तो देखिए जो वर्टिकल लाइन होती है साइकोमेट्रिक चार्ट पर, ये होती है dry bulb temperature line. Okay, ये dry bulb temperature line. Dew point temperature line जो होती है हॉरिजॉन्टल होती है, this are the dew point temperature line. और वेट बल्ब टेम्परेचर लाइन की अगर मैं बात करूं तो ये इंक्लाइन होती है इस तरह, वेट बल्ब टेम्परेचर। तो हमसे क्वेश्चन पूछा था वेट बल्ब टेम्परेचर लाइन, तो वेट बल्ब टेम्परेचर लाइन क्या होती है, स्ट्रेट होती, inclined sloping downward to the right. तो करेक्ट आंसर क्या होगा, C will be the correct answer. Okay, if air is heated without changing its moisture content, dew point will be. देखिए अगर मैं बात करूं कि एयर को हम हीट कर रहे हैं without changing its moisture, moisture content अगर सेम है तो उसका ड्यू पॉइंट टेम्परेचर में क्या फर्क पड़ेगा, ये आपको बताना है। तो देखिए इसको आप आसानी से कर सकते हो। थोड़ी देर पहले मैंने आपको साइकोमेट्री चार्ट बताया, उसके अकॉर्डिंग आप इसका आंसर कर सकते हो।
देखिए मॉइस्चर चेंज नहीं हो रहा है, मॉइस्चर चेंज नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या होगा, हीटिंग कर रहे हैं, सिंपल हीटिंग हो गई ना ये तो, इस तरह से। और थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइन जो होती है वो क्या होती है, हॉरिजॉन्टल ही होती है। ये ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइन थी ना, और ये जो प्रोसेस है ये क्या हो गई, वन से टू, इसमें रिलेटिव ह्यूमिडिटी में कोई चेंज नहीं है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी ही तो बताती है कि मॉइस्चर में चेंज है या नहीं। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी अगर, sorry specific humidity, specific humidity अगर कांस्टेंट है इसका मतलब मॉइस्चर में कोई चेंज नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, रिमेन सेम। ओके, चलिए next, dew point temperature is always an indication of. देखिए dew point temperature moisture content के बारे में बताता है, ये आप ध्यान रखें। ओके, सीधा सीधा इसका आंसर आप याद रख सकते हैं। In a Bell Coleman cycle refrigeration effect happen at constant. देखिए बेल कोलमैन साइकिल मतलब ये क्या हो गया कि रिवर्स बेटन साइकिल हो गया, रिवर्स बेटन साइकिल। तो रिवर्स बेटन साइकिल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर चार प्रोसेस आपको देखने को मिलती हैं। कौन कौन सी प्रोसेस? कंप्रेशन होगा रिवर्सिबल एडियाबैटिक, उसके बाद में हीट रिजेक्शन होगा, ये कंप्रेशन है, हीट रिजेक्शन होगा, फिर एक्सपांशन होगा, देन इवोपरेशन, हीट एडिशन। तो ये वन टू थ्री फोर, ये पीवी डायग्राम मैंने बनाया है रिवर्स बेटन का। तो यहाँ पर रेफ्रिजरेशन इफेक्ट कहाँ पर देखने को मिलता है आपको? ये रेफ्रिजरेशन इफेक्ट आपको फोर से वन पर देखने को मिलता है। और ये रेफ्रिजरेशन इफेक्ट की जो प्रोसेस है ये कैसी प्रोसेस है? कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है। ये भी कांस्टेंट प्रेशर है कंडेंसर का, ये इवोपरेटर का प्रेशर जो है ये कांस्टेंट, और ये दोनों जो है ये एडियाबैटिक प्रोसेस है, पीवी की power gamma is equal to C को फॉलो। तो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जो आपको देखने को मिलेगा वो एट कांस्टेंट प्रेशर पर देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। A Carnot refrigerator is used to maintain temperature minus thirty degree that required one point two eight kilowatt per ton of refrigeration. Okay, the heat rejected in kilowatt per ton refrigeration. देखिए ऐसे क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना होता है। ओके, कभी-कभी ऐसा लगता है कि यार कुछ डेटा मिसिंग है, नहीं होगा, तो आप इनको अगर ध्यान से ऐसे क्वेश्चन को अगर बनाना सीख गए तो डेफिनेटली एक आध क्वेश्चन हर एग्जाम में इस तरह का आपको देखने को मिलता है। तो अब देखिए minus thirty degree Celsius temperature हमें मेंटेन करना है, तो इसके लिए क्या कर रहा है, that required 1.28 kilowatt per ton of refrigeration. The heat rejected in kilowatt per ton refrigeration is. देखिए, a Carnot refrigerator is used to maintain temperature minus thirty degree that required. अब ये that required का मतलब क्या हुआ? That requires 1.28 kilowatt per ton of refrigeration. तो यहाँ पर अगर मुझे minus thirty degree Celsius temperature maintain करना है तो यहाँ से कुछ हीट निकालनी पड़ेगी। ये मेरा रेफ्रिजरेटर, और इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर कुछ वर्क इनपुट करना पड़ेगा और यहाँ से कुछ हीट को निकालना पड़ेगा, और ये क्या करेगा, कुछ हीट को क्या करेगा, रिजेक्ट करेगा। ओके, तो मुझे क्या निकालना, the heat rejected in kilowatt per ton of refrigeration. अब देखिए यहाँ पर क्या बोला है, ये 1.28 किलोवाट जो है ये क्या है आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है या फिर वर्क इनपुट हम दे रहे हैं वो है, ये आपको समझना होगा। तो देखिए यहाँ पर आपको क्वेश्चन को पढ़ के समझ में आ जाएगा, heat rejected in kilowatt per ton of refrigeration, कि यहाँ पर हीट कितना रिजेक्ट हो रहा है जब ये रेफ्रिजरेशन कितना है 1 टन, ये 1 टन है। 1 टन का मतलब क्या होता है, 1 टीआर का मतलब होता है 3.5 किलोवाट। तो ये 3.5 किलोवाट आपका रेफ्रिजरेशन है। इट रिक्वायर्स का मतलब हो गया कि इसमें वर्क इनपुट हमें कितना देना पड़ेगा, 1.28 किलोवाट आपको वर्क इनपुट देना पड़ेगा। ये क्वेश्चन को आपको समझना था। ओके, तो हीट कितना रिजेक्ट होगा, तो डेफिनेटली इन दोनों को हम ऐड कर देंगे तो यहाँ से हमारे पास क्या जाएगा, हीट रिजेक्टेड आ जाएगा। तो इन दोनों को जब आप ऐड करेंगे तो इट विल बी 4.78 आंसर आना चाहिए। Yes, 4.78 will be the correct answer. ये कितना हो जाएगा, 3.5 प्लस 1.28। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना था, केवल ऐड करना था, बट क्वेश्चन को आपको ध्यान से समझना था। क्या होता है ऐसे में स्टूडेंट जल्दबाजी करता है और समझ नहीं पाता है क्वेश्चन को अगर उसने ध्यान से नहीं पढ़ा है। यहाँ पर पूछा क्या था उसके आधार पर आपको उसका आंसर करना था। चलिए, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option C will be the correct answer. Next question, the atmospheric air a dry bulb temperature is 20 degree Celsius. DBT हमको दे रखा है 20 degree Celsius. It enters into a coil, heating coil which is maintained at 50 degree Celsius. तो एक हीटिंग कॉइल हम ले लेते हैं यहाँ पर, suppose it will be a heating coil. इसका टेम्परेचर हमें दे रखा है कितना, 50 डिग्री सेल्सियस, और यहाँ पर हमारे पास एयर है और ये एयर इसमें इंटर कर रही है, इसका टेम्परेचर है 20 डिग्री सेल्सियस। ओके, If the air leaves the heating coil at 35 degree Celsius, जब इसके कांटेक्ट में ये आएगी और यहाँ से ये 35 डिग्री सेल्सियस पर निकल रही है, okay, then what will be the efficiency of the coil. तो इफिशियंसी हमें निकालना है यहाँ पर। तो इफिशियंसी का जो फॉर्मूला होता है आपको पता होना चाहिए। इफिशियंसी जो होता है ये होता है one minus bypass factor. One minus bypass factor जो होता है it is formula of efficiency of heating या कूलिंग कॉइल। अब बाईपास फैक्टर क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। बाईपास फैक्टर जो होता है आप इस तरह से ध्यान रखें, हमेशा डायग्राम बनाएँ, इन दोनों टेम्परेचर का आपको डिफरेंस लेना है डिवाइडेड बाय इन दोनों टेम्परेचर का डिफरेंस लेना है। This will be the bypass factor. तो 50 माइनस 35 डिवाइडेड बाय ये कितना हो जाएगा 50 माइनस 20, तो ये बाईपास फैक्टर आ जाएगा आपका कितना 15 डिवाइडेड बाय 30, तो बाईपास फैक्टर आ जाएगा 0.5। और 0.5 अगर बाईपास फैक्टर आ गया तो डेफिनेटली इफिशियंसी जो है ये भी कितनी आएगी 0.5 will be the efficiency. Correct answer मिल जाएगा हमें ऑप्शन बी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। In the bypass factor is 0.3, what will be the efficiency of coil. तो ज्यादा सोचना ही नहीं, बाईपास फैक्टर अगर 0.3 है तो इफिशियंसी कितनी हो जाएगी 0.7, थोड़ी देर पहले बताया। If value of dryness fraction is zero, it indicates that working fluid is at. Dryness fraction की वैल्यू जीरो, ड्राइनेस फ्रैक्शन हम एक्स से डिनोट करते हैं, ये क्या होता है mass of vapour to the mass of vapour plus mass of liquid. अब इसकी वैल्यू जीरो है, इसका मतलब एक्स की वैल्यू जीरो का मतलब क्या हुआ कि मास ऑफ वेपर जो होगा वो क्या होगा जीरो हो जाएगा। तो सैचुरेटेड लिक्विड होगा, सुपर हीटेड वेपर होगा, सैचुरेटेड वेपर होगा या कंप्रेस्ड लिक्विड होगा, तो ये भी आपको सोचना होगा। देखिए यहाँ पर ड्राइनेस फ्रैक्शन की वैल्यू क्या होती है जीरो होती है, यहाँ पर ड्राइनेस फ्रैक्शन की वैल्यू कितनी होती है वन होती है। ओके, तो यहाँ पे जो लिक्विड होता है इस लिक्विड को हम क्या बोलते हैं सैचुरेटेड लिक्विड। इसको क्या बोलते हैं हम सैचुरेटेड लिक्विड। इस कर्व पर जो लिक्विड होता है उसे हम क्या बोलते हैं सैचुरेटेड। यहाँ पर जो लिक्विड होता है इसे हम बोलते हैं कंप्रेस्ड लिक्विड। ये भी आपको मैंने कई बार बताया है, क्यों बोलते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तो डेफिनेटली एक्स की वैल्यू जीरो है तो ये क्या कहलाएगा आपका सैचुरेटेड लिक्विड, मतलब ऑप्शन ए जो होगा ये क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं। Yes, next, the path of contact in a cycloidal gear. देखिए साइक्लोइडल गियर की बात चल रही है यहाँ पर, तो साइक्लोइडल प्रोफाइल और इन्वोल्यूट प्रोफाइल कैसे बनती है आपको पता होना चाहिए। तो साइक्लोइडल प्रोफाइल कैसे बनती है, it is a locus of a point on a circle. एक सर्कल पर हम एक पॉइंट लेते हैं और इस सर्कल को हम किसी सरफेस के ऊपर क्या करते हैं, रोल करते हैं। तो इस पॉइंट का जो लोकस बनता है वो क्या कहलाता है आपका साइक्लोइडल। दो तरह की प्रोफाइल होती है, एपीसाइक्लोइडल एंड हाइपोसाइक्लोइडल। तो यहाँ पर हमसे पूछा है कि path of contact cycloidal gear के केस में क्या होगा। तो पाथ ऑफ कॉन्टेक्ट जो है साइक्लोइडल गियर हो या इन्वोल्यूट गियर हो, हमेशा ध्यान रखें ये जो लोकस होता है ये क्या बनता है, स्ट्रेट लाइन बनता है। पाथ ऑफ कॉन्टेक्ट जो होता है हमेशा क्या बनता है, स्ट्रेट लाइन बनता है, ये आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। Next, a rotating mass having moment of inertia, mass moment of inertia I की वैल्यू हमें दे रखी है, कितनी दे रखी है, 30 kg metre square. Okay, speed जो है ये दे रखी है हमें 800 RPM, 800 RPM and it travelling in a curve of 170 metre radius. Radius हमें दे रखा है 170 मीटर, स्पीड हमें दे रखी है 240 किलोमीटर पर आवर। ओके, और यहां से हमसे पूछा क्या है, it will experience a gyroscopic reaction of, तो गायरोस्कोपिक कपल आपको बताना है। तो गायरोस्कोपिक कपल का रिलेशन आपको पता होना चाहिए, I into omega into omega P. Okay, यही रिलेशन पूछा जाता है कोई भी एग्जाम हो, ध्यान रखें। अब यहां पर हमें आई दे रखा है, ओमेगा और ओमेगा पी हमें निकालना है। ओमेगा जो होता है क्या होता है, उस रोटर की एंगुलर स्पीड। तो यहाँ पर आरपीएम हमें दे रखा है तो ओमेगा हम निकाल लेंगे। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो जो ओमेगा पी होता है ये angular speed of precessional axis, तो प्रीसेशनल एक्सिस की एंगुलर स्पीड जो निकलती है वो निकलती है आपका v is equal to क्या होता है, ये लीनियर वेलोसिटी हमें दे रखा है, ये क्या है, v है, ये हमें लीनियर वेलोसिटी दे रखा है। V जो होता है क्या होता है, r इंटू ओमेगा, तो ओमेगा यहाँ से हमें पता चल जाएगा कितना, v बाई are. तो ये ओमेगा p हमें यहाँ से मिल जाता है v बाई are से। ओके, तो अल्टीमेटली आपको पहले ओमेगा निकालना पड़ेगा। ओमेगा जो होगा कितना होगा, two pi N by sixty. Okay, तो यहां से आप ओमेगा निकाल लोगे। अच्छा, v वेलोसिटी जो है ये 240 किलोमीटर पर आवर में, तो आप ध्यान रखें इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको। तो किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, फाइव बाई एटीन का मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये आ जाएगा हमारे पास। मैं आपको पूरा बता देता हूँ। आई की वैल्यू जो है वो है थर्टी इंटू ओमेगा कितना लिखेंगे अपन, टू पाई एन की वैल्यू हमें दे रखी है two pi N, N is eight hundred, two pi N by sixty, ये हमने एन की वैल्यू लिखी। इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे किसका, we by are का। वी कितना है 240, 240 को आपको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा तो फाइव बाई एटीन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय आर, रेडियस जो है इसको मीटर में लेना है कितना 170। तो जब इन सबको आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर मिल जाएगा इनमें से कोई एक ऑप्शन। तो जो करेक्ट आंसर आएगा देख लेते हैं, option B will be the correct answer. तो पूरा सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है किस तरह से इसको अटेम्प्ट करना है। अल्टीमेटली आपको ये रिलेशन पता होना चाहिए, ओमेगा क्या होता है, ओमेगा पी कैसे निकालते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। जनरली इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ से न्यूमेरिकल अगर पूछा जाएगा तो यही एकमात्र कॉन्सेप्ट होता है। बाकी इससे थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी बनते हैं शिप के, पिचिंग, रोलिंग, स्टीयरिंग कंडीशन में, ओके, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। What is the relation between the radius of gyration of a disc type flywheel when compared with the rim type flywheel? Radius of gyration को आपको आपस में कंपेयर करना है डिस्क टाइप और रिम टाइप फ्लाईव्हील में। तो अगर मैं बात करूं कि डिस्क टाइप फ्लाईव्हील जो होता है इसका मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है, अगर मैं डिस्क की बात करूं तो इसका जो मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M R square by two होता है, ये ध्यान रखें डिस्क के लिए। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर रिम टाइप फ्लाईव्हील के लिए तो इसका मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है ये होता है आपका एम आर स्क्वायर। तो रेडियस ऑफ गायरेशन निकालना है तो इसको हम कंपेयर करते हैं एम के स्क्वायर से, इसको भी हम कंपेयर करेंगे एम के स्क्वायर से, ओके। तो इसका रेडियस ऑफ गायरेशन वन बोल देता हूँ, इसका मैं टू बोल देता हूँ। तो यहाँ पर एम से एम कैंसिल हो जाएगा। इसके लिए रेडियस ऑफ गायरेशन जो है ये आता है आपका आर बाई रूट टू आता है, और इसके लिए जो रेडियस ऑफ गायरेशन हमें देखने को मिलता है ये आपका आर ही देखने को मिलेगा। तो किस किस का रेशियो पूछा है, तो what will be the relation of the radius of gyration of disc type. Disc मतलब ये ऊपर वाला divided by compare to the rim, तो इन दोनों को आपस में हम डिवाइड करेंगे तो ये वन बाई रूट टू ये आंसर आ जाएगा। है क्या ऑप्शन में? यस, ऑप्शन ए जो होगा ये correct answer, one by root two will be the correct answer. ठीक है, अच्छा, तो ये दोनों रिलेशन आपको पता होना चाहिए रेडियस ऑफ गायरेशन निकालने। For an involute gear the ratio pitch circle radius base circle radius. अब देखिए पिच सर्कल और बेस सर्कल रेडियस का रेशियो आपको बताना है, तो बेस सर्कल रेडियस आपको पता होना चाहिए। बेस सर्कल रेडियस जो होगी ये होती है आर कॉस फाई, और इसमें आर जो होता है ये पिच सर्कल रेडियस होती है। तो for involute gear the ratio pitch circle radius base circle radius, तो pitch circle radius base circle radius, इसको इधर लेके आऊंगा मैं, इसको मैंने बोल दिया आर डैश बराबर आर कॉस फाई, तो इसको इधर लेके आऊंगा, ये बन जाएगा one upon cos phi is equal to R by R dash. यही पूछा है ना, for involute gear the ratio pitch circle radius to the base circle radius क्या हो जाएगा, one upon cos phi. One upon cos phi जो होता है क्या होता है, सेक होता है, ऑप्शन में दिया है सेक फाई। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का, option C will be the correct answer. Option C जो होगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। और अगर उल्टा पूछा होता base circle to pitch circle तो कॉस फाई आंसर रहता है। करेक्ट आंसर देख लेते हैं, यहाँ पर इन्होंने बाई मिस्टेक ये गलत दे दिया है, करेक्ट आंसर जो होगा डेफिनेटली ऑप्शन सी होगा। साइन और कोसेक तो आपको गलती से भी नहीं लगाना, ये ध्यान रखें। रेशियो अगर पूछा है बेस सर्कल रेडियस और पिच सर्कल रेडियस का, तो चलिए। Differential gear of automobile, differential gear जो होता है ऑटोमोबाइल का, तो आपको पता होना चाहिए डिफरेंशियल गियर जो होता है इसकी दो डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है। तो दो डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए हमें ऐसी गियर ट्रेन को यूज करना है जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी हो, टू हो। तो सिंपल गियर ट्रेन नहीं होगा, एपिसाइक्लिक गियर ट्रेन की डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होती है कितनी होती है, दो होती है। तो डेफिनेटली एपिसाइक्लिक गियर ट्रेन को यूज किया जाएगा। एपिसाइक्लिक गियर ट्रेन जो होती है किस तरह से होती है ये भी आपको पता होना चाहिए। एपिसाइक्लिक गियर ट्रेन में आपका एक सन गियर होगा, सन गियर से मैच करेगा एक प्लेनेट गियर, और ये दोनों गियर जो है आपस में एक आर्म के थ्रू कनेक्ट है। ओके, तो ये एपिसाइक्लिक गियर ट्रेन है और इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होती है कितनी होती है ध्यान रखें, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, दो होती है और इस तरह की गियर ट्रेन को यूज किया जाता है डिफरेंशियल बॉक्स में। ओके, चलिए, तो compound gear train, simple gear train क्या होता है ये भी पता होना चाहिए। सिंपल गियर ट्रेन का मतलब होता है कि एक शाफ्ट पर केवल एक ही गियर होगा तो उसे हम सिंपल गियर ट्रेन बोलेंगे। कंपाउंड गियर ट्रेन जो होता है कम से कम एक शाफ्ट पर एक से अधिक गियर होना चाहिए, मतलब दो गियर तो एटलीस्ट होना चाहिए। ओके, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, अच्छा, सिंपल गियर ट्रेन में जो इंटरमीडिएट गियर ट्रेन होते हैं, इंटरमीडिएट गियर जो होते हैं उन पर स्पीड रेशियो डिपेंड नहीं करता है और कंपाउंड गियर में गियर ट्रेन में डिपेंड करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the coefficient of fluctuation of speed is point zero four, coefficient of fluctuation of speed मतलब सी एस से हम इसको डिनोट करते हैं, ये पॉइंट जीरो फोर, तो calculate the ratio of omega maximum और ओमेगा मिनिमम। तो coefficient of fluctuation of speed होता है क्या ये पता होना चाहिए। Maximum speed minus minimum speed, मतलब ये रेंज ऑफ स्पीड हम इसको बोलते हैं, और divided by mean speed. Mean speed जो होता है maximum minimum divided by two, इनका जो रेशियो होता है इसे हम बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ फ्लक्चुएशन। ओके, अब ओमेगा मैक्सिमम और ओमेगा मिनिमम का रेशियो हमसे पूछा है, तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। Point zero four is equal to, देखिए ये टू ऊपर चला जाएगा तो टू ऊपर जाएगा तो यहाँ पर नीचे आ जाएगा इसके, ये टू नीचे आ जाएगा यहाँ पर, ये भी पता होना चाहिए। यहाँ पर क्या बचेगा, ये बचेगा omega maximum minus omega minimum divided by omega max plus omega minimum. ये समझ में आया होगा आपको। ये ऊपर चला जाएगा टू, तो टू ऊपर चला जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा। किस किस का रेशियो, मैक्सिमम मिनिमम का रेशियो, तो मिनिमम कॉमन ले लेते हैं दोनों से। मिनिमम कॉमन ले लेंगे तो मिनिमम से मिनिमम कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बचेगा, omega max divided by omega minimum minus one, और यहाँ पर भी यही बचेगा omega max divided by omega minimum plus one बचेगा, ये होगा। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा, ये बन जाएगा पॉइंट जीरो टू बन जाएगा, multiply by omega max plus divided by omega minimum plus one divided by omega max divided by omega minimum minus one. Okay, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको आप कुछ भी एक नई टर्म मान लीजिए, suppose let us take it will be a x, तो x की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी। पूरा कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया कैसे हम सॉल्व करते हैं, और बिल्कुल आसानी से हो भी जाएगा विदाउट कैलकुलेटर। तो जब आप सॉल्व करेंगे तो I think you will be get one point zero five will be the correct answer. और मैक्सिमम और मिनिमम का जो रेशियो है वो एक से अधिक ही आएगा, इसलिए ऑप्शन ए को तो आप वैसे भी हटा सकते थे। बाकी बी सी डी दोनों में, तीनों ऑप्शन में एक से ज़्यादा है तो फिर वो आपको कैलकुलेट करके ही निकालना होगा। तो करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन बी है। कैसे आएगा ये भी मैंने आपको क्लियर कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। When the relation FC is equal to AR plus B is satisfied for a spring control governor as the relation between controlling force and the radius of rotation. तो देखिए जब भी हम कंट्रोलिंग फोर्स डायग्राम प्लॉट करते हैं चेक करने के लिए कि गवर्नर स्टेबल है या नहीं है, तो यहाँ पर दो तरह के कंट्रोलिंग फोर्स डायग्राम हमें देखने को मिलते हैं, स्प्रिंग कंट्रोल गवर्नर के लिए अलग और जो हमारे dead weight category governor Porter और प्रोहिल होते हैं उनके लिए अलग। तो उनके लिए जो हमारे पास कंट्रोलिंग फोर्स डायग्राम आता है वो कर्व आता है, और जो स्प्रिंग कंट्रोल गवर्नर है इसके लिए जब हम कंट्रोलिंग फोर्स डायग्राम प्लॉट करते हैं तो हमें स्ट्रेट लाइन मिलती है। स्ट्रेट लाइन मिलती है तो यहाँ पर हमें तीन तरह के गवर्नर देखने को मिलते हैं। एक होता है आइसोक्रोनस गवर्नर, इसके अलावा एक होता है अनस्टेबल गवर्नर और एक होता है स्टेबल गवर्नर। तो देखिए, जब भी स्ट्रेट लाइन हमें देखने को मिलता है कंट्रोलिंग फोर्स डायग्राम, तो आप ध्यान रखें कि वो एक स्प्रिंग कंट्रोल गवर्नर होगा। ओके, और ये स्ट्रेट लाइन अगर प्लस वाई एक्सिस पर अगर इंटरसेप्ट कर रही है तो इसकी इक्वेशन हमें क्या मिलेगी? इसकी इक्वेशन मिलेगी F C is equal to A R plus B. इसकी इक्वेशन क्या मिलेगी? F C is equal to A R, और इसकी इक्वेशन मिलती है हमें F C is equal to A R minus B. तो ये वाली जो इक्वेशन होती है, ये इक्वेशन होती है अनस्टेबल गवर्नर की, अनस्टेबल। ये वाली इक्वेशन स्टेबल गवर्नर और ये वाली इक्वेशन आइसोक्रोनस गवर्नर। तो F C is equal to A R plus B हमसे बोला गया है, तो definitely it will be a unstable governor. तो ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए तीनों इक्वेशन। ओके, तो आइसोक्रोनस गवर्नर आप ध्यान रखिए कि spring control governor can be a isochronous governor. Porter और प्रोहिल गवर्नर कभी भी आइसोक्रोनस नहीं हो सकते क्योंकि उनका कंट्रोलिंग फोर्स डायग्राम में आपको क्या मिलेगा, एक कर्व मिलेगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, a body is vibrating at 10 vibration per second in a simple harmonic motion of simple harmonic motion of 10 centimeter amplitude. The maximum velocity in centimeter per second. देखिए वेलोसिटी हमसे सेंटीमीटर पर सेकंड में पूछी है और एम्पलीट्यूड जो है ये भी हमें सेंटीमीटर में दे रखा है, तो आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, मतलब आपको यूनिट को चेंज नहीं करना। तो इन जनरल अगर मैं बात करूं सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन अपन क्या लिखते हैं, ए साइन ओमेगा टी इस तरह से लिखते हैं। डिस्प्लेसमेंट अगर हमारे पास है तो हम वेलोसिटी निकाल सकते हैं A omega into cos of omega T. Acceleration हम निकाल सकते हैं एक बार और डिफरेंशिएट करके minus A omega square sine of omega T, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए अगर हमें फ्रीक्वेंसी निकालना है। फ्रीक्वेंसी, अच्छा देखिए यहां पर आप ध्यान रखें कि ओमेगा जो है ये क्या है, फ्रीक्वेंसी, और एक सिंपल सा रिलेशन होता है स्पीड और फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड में। ओके, तो अगर मैं बात करूं फ्रीक्वेंसी की, तो फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है कि पर सेकंड में कितने नंबर ऑफ साइकिल कंप्लीट हो रहे हैं। ओके, तो देखिए यहां पर टेन वाइब्रेशन पर सेकंड ये ऑलरेडी हमको यहां पर दे रखा है, मतलब ये फ्रीक्वेंसी दे रखी है, ये फ्रीक्वेंसी इन हर्ट्ज, ये फ्रीक्वेंसी कहलाती है इन हर्ट्ज कहलाती है। और ओमेगा की अगर मैं बात करूं तो ओमेगा जो होता है इसको अपन निकालते हैं कैसे, two pi by time period, इस तरह से अपन निकालते हैं। और इसी को हम हर्ट्ज में अगर लिखते हैं तो ये बन जाता है two pi F, one upon T जो है ये क्या बन जाता है आपका फ्रीक्वेंसी इन हर्ट्ज। ओके, तो यहां से स्पीड ओमेगा जो है हमारे पास कितना आएगा, टू पाई, फ्रीक्वेंसी हमें दे रखा है कितना, दस, तो ये कितना बनेगा, ट्वेंटी पाई। अब क्या पूछा है हमसे, okay, maximum velocity, maximum velocity जो होगी, ये वेलोसिटी की इक्वेशन है आप लोगों के पास। ये मैक्सिमम कब होगा, आप ध्यान रखें मैक्सिमम ये कब होगा, जब ओमेगा टी की वैल्यू कितनी हो, वन हो। वन अगर ये होगा तो ये मैक्सिमम कितना होगा, एम्पलीट्यूड इंटू ओमेगा, और एम्पलीट्यूड हमें दे रखा है, कितना दे रखा है, इट विल बी टेन, और ओमेगा हमारे पास ऑलरेडी आ चुका है कितना, इट विल बी ट्वेंटी पाई, तो ये बन जाएगा आपका टू हंड्रेड पाई। वेलोसिटी है तो सेंटीमीटर पर सेकंड, तो ऑप्शन भी हमें मिल गया। ये पाई लिखा रहा हर जगह, ये ध्यान रखें, एन नहीं है, it will be a pi, so option C will be the correct answer. ठीक है, चलिए next, a mass of one K G is attached to a end of spring with stiffness. ये स्टीपनेस हमें दे रखा है, कैसे हम डिनोट करते हैं इसको, point seven newton per M M. The critical damping coefficient of this system is, mass हमें दे रखा है, मास वन के जी और स्टीपनेस के हमें दे रखा है कितना, पॉइंट सेवन न्यूटन पर एम एम। तो क्रिटिकल डैम्पिंग कोएफिशिएंट जो होता है, अगर डैम्पिंग रेशियो अगर आपको पता हो तो डैम्पिंग रेशियो जो है जीटा क्या होता है, actual damping to the critical damping. Okay, जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्रिटिकल डैम्पिंग कोएफिशिएंट जो है ये कितना आता है, two into square root of K M. ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, two into square root of K M. तो यहां से सी सी हमारे पास कितना आएगा, two into square root of K. अब के की वैल्यू कितनी, पॉइंट सेवन। अब ये बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा, पॉइंट सेवन पर एम एम है, तो न्यूटन पर मीटर हमें यहाँ पर वैल्यू लेना होता है एसआई यूनिट में। तो ये कितना बन जाएगा, पॉइंट सेवन एम एम को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो टेन की पावर माइनस थ्री, तो ये ऊपर चला जाएगा तो टेन की पावर थ्री हो जाएगा। मल्टीप्लाई बाय मास शायद वन दे रखा है, यस। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर देखने को मिलेगा। ओके, तो यहां से जो आंसर आपके पास आएगा, I think it will be fifty two point nine two. Yes, option C will be the correct answer. तो आपको अल्टीमेटली इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना होगा, इस रिलेशन को ध्यान रखना होगा ये। ओके, ये रिलेशन आप ध्यान रखेंगे तो आंसर आ जाएगा आपका। और रिलेशन को ध्यान रखने के साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि स्टीपनेस की वैल्यू को हमें न्यूटन पर मीटर में यहाँ पर पुट करना है, ये भी आप ध्यान रखें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following statement regarding mitre gear is correct? देखिए मिट्रे गियर, मिट्रे गियर जो होते हैं आपको पता होना चाहिए कि जब हमें दो परपेंडिकुलर शाफ्ट के बीच में पावर ट्रांसमिट करना होता है तो वहां पर हम यूज करते हैं मिट्रे गियर। ओके, और कंडीशन क्या है कि अगर हमें सेम स्पीड रेशियो मेंटेन करना है, ओके, तो ये मिट्रे गियर कहलाता है। ओके, यहाँ पर ये बना सही नहीं है ऑल्दो, बट आपको पता होना चाहिए मिट्रे गियर जो होता है special type of bevel gear होता है। मैं आपको बता देता हूँ, मिट्रे गियर जो होता है ये बिवेल गियर का टाइप होता है, और बिवेल गियर हम यूज करते हैं इंटरसेक्टिंग शाफ्ट। इंटरसेक्टिंग शाफ्ट मतलब शाफ्ट जो है ये परपेंडिकुलर है एक दूसरे से, और जब हमें स्पीड रेशियो क्या रखना है, वन रखना है। ओके, वन रखना है मतलब मिट्रे गियर दोनों जो होंगे वो क्या होंगे, सेम तरीके के गियर होंगे। तो minimum backlash, great speed reduction, equal speed, दोनों की स्पीड जो होती है इक्वल होती है। ध्यान रखें सेम नंबर ऑफ टीथ होंगे दोनों में और स्पीड भी दोनों की क्या होगी, सेम होगी। और ये कैसे गियर होते हैं, बिवेल गियर होते हैं, उसे हम बोलते हैं मिट्रे गियर। चलिए now move to the next question. For high speed engine the cam follower should move. देखिए अलग अलग मोशन होता है केम फॉलोवर का। ओके, फॉलोवर की अगर मैं बात करूं तो केम फॉलोवर की बात चल रहा है, केम की बात नहीं चल रहा है। केम का तो हमेशा मोशन जो होगा ये यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी होती है, ये बात ध्यान रखें। केएम की अगर बात है तो हमेशा यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी होती है। फॉलोवर का जो मोशन है, फॉलोवर का either uniform velocity, simple harmonic, uniform acceleration and retardation motion या साइक्लोइडल मोशन। ओके, तो हाई स्पीड एप्लीकेशन के लिए जो मोस्ट प्रिफरेबल मोशन होता है वो होता है आपका साइक्लोइडल मोशन। साइक्लोइडल मोशन क्यों होता है? बिकॉज इसमें कोई ड्वेल पीरियड नहीं होता, नो ड्वेल पीरियड। तो ड्वेल पीरियड नहीं होगा तो जर्क जो होगा वो नहीं आएगा, जर्क नहीं आएगा तो हाई स्पीड एप्लीकेशन के लिए मोस्ट सुटेबल मोशन होगा कौन सा? आपका साइक्लोइडल मोशन। बाकी uniform velocity, simple harmonic, uniform acceleration, retardation, इसमें हमें जर्क देखने को मिलता है, इसलिए हाई स्पीड एप्लीकेशन के लिए ये मोशन सुटेबल नहीं होते हैं। तो हमेशा ध्यान रखें साइक्लोइडल मोशन जो होता है ये मोस्ट प्रेफरेबल मोशन होता है हाई स्पीड एप्लीकेशन के लिए, इंजन के लिए। The critical speed depends on, देखिए क्रिटिकल स्पीड ये अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि कई जगह इसका आंसर गलत दे दे देते हैं। तो क्रिटिकल स्पीड जो होती है वर्लिंग स्पीड भी हम इसको बोलते हैं। क्रिटिकल स्पीड का मतलब होता है इस जिस स्पीड पर हमारा सिस्टम जो है क्या होता जाता है, एकदम से फेल हो जाता है। ओके, तो ये जो स्पीड होती है ये नेचुरल वाइब्रेशन की जो फ्रीक्वेंसी होती है उसी के बराबर होती है। तो नेचुरल वाइब्रेशन की जो फ्रीक्वेंसी होती है क्या होती है, अंडर रूट के बाई एम। तो ये किस पर डिपेंड कर रही है, यहाँ पर इक्वेशन से हमें पता चल जाता है, ये होता है आपका के और एम। के क्या होता है स्टीपनेस और एम क्या होता है मास। कुछ लोग इसेंट्रिसिटी भी इसमें जोड़ देते हैं जो कि बिल्कुल गलत है। नेचुरल वाइब्रेशन की जो फ्रीक्वेंसी होती है वही आपकी क्रिटिकल स्पीड बन जाती है। इसके बराबर अगर आपके सिस्टम की स्पीड हो गई तो वो क्या होगा, रेजोनेंस की कंडीशन आ जाएगी। एम्पलीट्यूड जो होगा वाइब्रेशन का वो इन्फिनाइट हो जाएगा, तो सिस्टम आपका फेल हो जाएगा। तो उसी स्पीड को हम बोलते हैं क्रिटिकल स्पीड, वर्लिंग स्पीड भी इसको बोला जाता है, ध्यान रखें whirling speed, whirling speed. Okay, तो मास और स्टीपनेस पर ये डिपेंड करती है, ध्यान रखें। चलिए move to the next question. The maximum speed and minimum speed in RPM at word governor is 72 and 68 respectively. Range of speed of the governor. देखिए क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बट आसान है इसका मतलब ये नहीं है कि आप ज़्यादा ना सोचो और इसका आंसर निकाल दो। देखिए रेंज पूछा है, रेंज नो डाउट आप मैक्सिमम माइनस मिनिमम करके आप निकाल दोगे, बट क्या होता है जल्दबाजी में ऐसे क्वेश्चन भी गलत हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हम ये सोच के चलते हैं कि यार हो सकता है coefficient of fluctuation of speed हमसे पूछा होगा, क्योंकि अधिकतर उसी के क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं। तो रेंज आप ध्यान रखें, ये मैक्सिमम स्पीड और मिनिमम स्पीड का जो डिफरेंस होता है इसे हम बोलते हैं रेंज। तो 72 माइनस 68, तो आंसर क्या हो जाएगा, 4 will be the correct answer. Okay, सिंपल क्वेश्चन को गलत अगर नहीं करते हैं किसी भी एग्जाम में आप, तो डेफिनेटली आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। टफ क्वेश्चन को तो आपको करने की जरूरत ही नहीं, बट एक बात ध्यान रखिए कि सिंपल क्वेश्चन को आपको कभी भी गलत नहीं करना है। ओके, बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, क्वेश्चन में जो पूछा है उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, secondary forces in a reciprocating mass on a engine frame are. देखिए प्राइमरी फोर्स, सेकेंडरी फोर्स, दो अनबैलेंस फोर्स होते हैं। प्राइमरी फोर्स कितना होता है, M R omega square into cos of theta. Secondary force जो होता है ये होता है M R omega square cos of two theta divided by N. Okay, तो अगर इन दोनों को अगर हम आपस में कंपेयर करें तो इस सेकेंडरी फोर्स को हम कुछ इस तरह से लिखते हैं, अगर आपको पता हो तो M into R divided by four N multiply by two omega का square into cos of two theta. तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो सेम आपको देखने को मिलेगा। तो अगर मैं प्राइमरी और सेकेंडरी फोर्स को कंपेयर करूं तो देखिए मास तो सेम है दोनों के लिए, रेडियस जो होती है, रेडियस सेकेंडरी फोर्स के केस में रेडियस हम ले लेते हैं कितनी, आर बाई फोर एन ले लेते हैं। स्पीड जो है ये एंगुलर वेलोसिटी टू ओमेगा हो जाता है। ओके, क्रैंक एंगल जो रहेगा कितना रहेगा, टू थीटा हो जाता है। तो ये ध्यान रखें, तो हमेशा ध्यान रखें फ्रीक्वेंसी जो होगी वो भी डबल होगी और क्रैंक एंगल जो होगा वो भी डबल होगा। अब the same frequency of a primary force twice आ जाएगा answer, option B will be the correct answer. Twice the frequency as the primary forces. Primary forces की जो फ्रीक्वेंसी रहेगी उसके दो गुना रहेगी सेकेंडरी फोर्स की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, चलिए now move to the next question, question number 27, partial balancing in locomotive result. देखिए कंप्लीट बैलेंसिंग नहीं करते हैं, आप लोगों को पता होना चाहिए कंप्लीट बैलेंसिंग क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि वहां पर हाई मैग्नीट्यूड का हैमर ब्लो आ जाता है, इसीलिए वर्टिकल डायरेक्शन में हाई मैग्नीट्यूड का फोर्स आ जाता है, जिससे हमारा व्हील जो है वो क्या कर सकता है, पटरी से लिफ्ट कर सकता है, ऊपर उठ सकता है, इसीलिए कंप्लीट बैलेंसिंग हम नहीं करते। पार्शियल बैलेंसिंग करते हैं तो पार्शियल बैलेंसिंग के क्या क्या इफेक्ट देखने को मिलते हैं, तो डेफिनेटली हैमर ब्लो भी आपको देखने को मिलेगा, वाइब्रेशन और ट्रैक्टिव इफेक्ट भी आपको देखने को मिलेगा और स्विंग कपल भी आपको देखने को मिलेगा। ओके, इनके भी रिलेशन होते हैं, ये रिलेशन भी आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इफेक्ट सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे जब हम पार्शियल बैलेंसिंग करेंगे लोकोमोटिव की। तो तीनों इफेक्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलते, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ध्यान रखें। Next question, a turning moment diagram of a of the four stroke engine as shown in given diagram with a mean torque 20 newton meter. ये मीन टॉर्क की लाइन है, ये कितना दे रखा है, 20 न्यूटन मीटर हमें ये मीन टॉर्क दे रखा है। ओके, अब क्या बोला है, what is the value of estimated peak torque. ये पीक टॉर्क है, इसकी वैल्यू आपको बताना है यहाँ पर। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आपको बताया कि मीन टॉर्क और ये जो एक्चुअल डायग्राम है इनमें रिलेशन क्या होता है कि ये जो एरिया है, ये इस ट्रायंगल का जो एरिया है और ये मीन टॉर्क से जो हमें एरिया मिल रहा है, ये दोनों क्या होंगे, सेम होंगे। तो अल्टीमेटली इन दोनों एरिया को आपको क्या करना है, इक्वेट करना है। तो इन दोनों एरिया को अगर आपको इक्वेट करना है तो यहाँ पर ये रेक्टेंगल बन रहा है, तो रेक्टेंगल का एरिया कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर साइकिल एंगल कितना हो गया, फोर पाई। तो फोर पाई को आप मल्टीप्लाई करोगे किससे, मीन टॉर्क से, और मीन टॉर्क कितना है ये आपको पता है। इसके अलावा ट्रायंगल का एरिया, ट्रायंगल का एरिया कितना होता है, हाफ बेस, बेस कितना है यहाँ पर, ये बेस है थ्री पाई माइनस पाई मतलब पाई, हाइट कितनी है टीपी है, तो ये आपको पता है four pi into T M कितना, twenty newton metre is equal to one by two into pi into T P आप निकाल सकते हो। तो ऐसे क्वेश्चन आसान होते हैं, ध्यान रखें, डायग्राम को देख के आपको घबराना नहीं। पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और ये फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, तो वन सिक्सटी इसका आंसर आ जाएगा आई थिंक, यस है ऑप्शन में। तो टीपी जो है कितना आ जाएगा, one sixty newton metre will be the correct answer. So option D will be the correct answer. ऐसे क्वेश्चन को इस तरह से आपको अटेम्प्ट करना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, a gear having hundred teeth is fix and another gear having twenty five teeth revolve around it. तो सबसे पहले तो हम एक गियर बना लेते हैं जी, इसके ऊपर कितने टीथ है, हंड्रेड टीथ है ये बोला गया। इसके अलावा क्या बोला गया है, एक दूसरा गियर है जिस पर कितने टीथ है, पच्चीस टीथ है। तो ये एक और बना लेते हैं अपन, ये इससे क्या करेगा, मैच करेगा। ये भी साइक्लिक गियर ट्रेन का क्वेश्चन है। ओके, ये फिक्स है, ये ध्यान रखें, दोनों डेफिनेटली एक आर्म से कनेक्टेड रहेंगे। इसमें हंड्रेड टीथ है और इसमें कितने हैं, twenty five. The centre line of the both gear being joined by an arm, वो आर्म हमने बना दी। How many revolution will be made by gear of twenty five teeth for one revolution of arm. देखिए आर्म जब एक पूरा चक्कर लगा लेगी तो उतने समय में ये जो छोटा वाला गियर है ये कितने रिवॉल्यूशन लगाएगा। ओके, तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए, हम एक टेबुलर मेथड यूज करते हैं। ओके, तो उसके थ्रू भी मैं आपको बताऊंगा। अल्टीमेटली अगर ऐसे क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं आपको एग्जाम, ठीक है। करने का तरीका पहले मैं आपको बता देता हूं। इसको आप गियर ए दे दीजिए नाम, इसको गियर बी दे दीजिए। तो हम क्या करते हैं, किसी भी कन्वीनियंट गियर को आप प्लस एक्स आरपीएम प्रोवाइड करिए। तो यहाँ पर टेबल कैसे बनाते हैं अपन, ए की स्पीड, बी की स्पीड और आर्म की स्पीड। तो ए को हम एक्स देंगे तो बी की स्पीड निकालेंगे, ए को हमने प्लस एक्स दिया तो बी की स्पीड जो रहेगी एक्सटर्नली मैच कर रहा तो ये माइनस एक्स इंटू छोटा गियर है तो इसकी स्पीड कितनी हो जाएगी, number of teeth of A divided by number of teeth of B. Arm की कोई स्पीड नहीं होगी, ये आपको पता होना चाहिए। लॉ ऑफ गियरिंग यहाँ पर मैंने लगाया। प्लस वाई जोड़ दीजिए सभी में, प्लस वाई जो है ये आर्म की स्पीड है, तो यहाँ पर ए की स्पीड जो है कितना हो जाता है एक्स प्लस वाई, बी की स्पीड कितनी आ जाती है हमारे पास, ये आती है Y minus X into T A by T B. Okay, अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है, कौन सा गियर फिक्स है, शायद हमसे बोला गया है gear A will be the fix, तो ए फिक्स है इसका मतलब स्पीड ऑफ ए जो है कितना हो जाएगा जीरो, एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। और एक रिवोल्यूशन बोल रखा है आर्म का, मतलब वाई की वैल्यू हमें दे रखी है कितनी वन, वाई अगर वन है तो एक्स कितना हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा, ये आपको निकालना होगा। एक्स माइनस वन है तो बी की स्पीड हमसे पूछा की, तो बी की स्पीड कितनी हो जाएगी N B is equal to, N B is equal to कितना हो जाएगा, वाई कितना है one minus minus one into T A जो है कितना है हंड्रेड और टी बी जो है कितना है ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से आंसर कितना जाएगा पाँच। तो ऐसे क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व किया जाता है, पूरा मेथड मैंने आपको बता दिया, बट अगर एग्जाम में आता है आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप ध्यान रखें हमेशा कि ये दोनों गियर के टीथ का जो रेशियो होता है प्लस वन आपको करना होगा। ओके, यहाँ पर अगर ये सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव दिया होता तो फोर आंसर आ जाता, यहाँ पर आपका हंड्रेड और ये टू हंड्रेड दिया होता तो रेशियो कितना बनता, टू प्लस वन थ्री आंसर आ जाता। ये आप ध्यान रखें। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा, option C will be the correct answer. Okay, देख सकते हो आप, option C will be the correct answer. ठीक, चलिए now move to the next question, और ये आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। A point on a link connecting double slider crank chain traces. तो देखिए डबल स्लाइडर क्रैंक चेन आपको पता होना चाहिए कि फोर बार मैकेनिज्म होती है ये। ये हमारे पास एक स्लोटेड प्लेट है और यहाँ पर दो स्लाइडर हमारे पास, इन दोनों स्लाइडर को हम कनेक्ट करेंगे तो ये बन जाता है हमारे पास double slider crank chain. Okay, तो यहां पर अगर हम इस स्लोटेड प्लेट को फिक्स कर रहे हैं, ओके, और यहां पर ये स्लाइडर को अगर हम मूव कर रहे हैं और इस पर अगर हम किसी पॉइंट को कंसिडर करते हैं तो ये जो पॉइंट है इस पॉइंट का लोकस जो है क्या बनेगा, एक इलिप्स बनेगा। और उसी इंस्ट्रूमेंट को हम क्या बोलते हैं, इलिप्टिकल ट्रेमल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इलिप्टिकल ट्रेमल बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, किस तरह का पाथ फॉलो करेगा, इलिप्टिकल पाथ फॉलो करेगा। और वही पॉइंट अगर आपका सेंटर में रहेगा तो वो क्या बन जाएगा, सर्कल बन जाएगा। ये भी आप सब में ध्यान रखें। ओके, इसके अलावा और भी क्या क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, ध्यान रखें कि ये इलिप्टिकल ट्रेमल कब मिलेगा, जब इस प्लेट को हम फिक्स करेंगे। ओके, और अगर हम इस लिंक को अगर फिक्स कर देते हैं तो हमें वहां पर मिलती है ओल्डहाम कपलिंग। ओके, और किसी एक स्लाइडर को अगर हम फिक्स कर दें तो वहां पर मैकेनिज्म कौन सी मिलती है, स्कॉच योक मैकेनिज्म। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा, option D will be the correct answer. तो इस सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन था। ओके, इसी तरह से अगर आप सारे सब्जेक्ट को डिटेल में पढ़ना चाहते हो, ओके, तो अच्छा एक और क्वेश्चन बचा हुआ है, इसको भी कर ही लेते हैं। A slider sliding 10 centimeter per second on a link which is rotating at 60 rpm. Okay, a slider sliding at 10 centimeter per second, speed हमें दे रखी है, speed will be 10 centimeter per second और लिंक की स्पीड हमें दे रखी है 60 आरपीएम। क्या पूछा है, subjected to a Coriolis acceleration of magnitude. तो देखिए कोरियोलिस एक्सेलरेशन कब आता है, जब कोई स्लाइडर किसी रोटेटिंग लिंक पर क्या कर रहा है, स्लाइड कर रहा है, तो इसके ऊपर जो एक्सेलरेशन आएगा उस एक्सेलरेशन को हम क्या बोलते हैं, कोरियोलिस। और ये कितना होता है, टू वी ओमेगा होता है। ओके, और डायरेक्शन भी आप ध्यान रखें कि ये जो स्लाइडर की वेलोसिटी होती है इसको हम 90 डिग्री से टर्न करते हैं in the direction of rotation of link. Okay, तो सब कुछ हमें दे रखा है, तो कोरियोलिस एक्सेलरेशन जो है कितना हो जाएगा, two into V, V velocity कितना दे रखा है, टेन सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में हमसे पूछा था तो टेन यहाँ पर इंटू ओमेगा। अब ये ओमेगा नहीं दिया, यहाँ पर आरपीएम दिया है, तो क्या लिखेंगे, टू पाई एन कितना हो जाएगा, sixty, two pi N by sixty. तो यहाँ से सिक्सटी से सिक्सटी कैंसिल हो जाएगा, टू टू जा four, four forty, forty pi centimetre per second, centimetre square per second क्या हो जाएगा, correct answer. Option C will be the correct answer. Okay, चलिए देख सकते हैं।
चलिए, तो क्रैश कोर्स अवेलेबल है, जैसा कि आप लोगों को मैं बता रहा था कि अगर आपको, अ, सारे सब्जेक्ट को पढ़ना है, ओके, कम समय में, तो उसके लिए क्रैश कोर्स अवेलेबल है हमारी एप्लीकेशन पर, AEC plus पर। सिविल ब्रांच के स्टूडेंट के लिए भी है, मैकेनिकल ब्रांच के स्टूडेंट के लिए भी है। सेशन की पीडीएफ के लिए आ, आप, आ, इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर हर सेशन की जितने भी यूट्यूब पे सेशन होते हैं उनकी पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है। Okay, so thank you very much to join the session. मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। Good bye, take care.